एटीपी का पूरा नाम है, माने एटीपी का पूरा नाम क्या है? ए का मतलब है एडिनोसिन, टी का मतलब है ट्राई और पी का मतलब है फॉस्फेट। तो एटीपी का पूरा नाम क्या है? एडिनोसिन ट्राई फॉस्फेट इसका एटीपी का पूरा नाम है। एटीपी, ठीक है, एटीपी को किसकी मुद्रा कहा जाता है? मुद्रा माना होता है रुपया, रुपया, रुपया पैसा, ठीक है। ये तो एटीपी किसकी रुपया है, किसका, किस, किसका पैसा है एटीपी? तो एटीपी बच्चों जो है कोशिका की ऊर्जा मुद्रा है। जो कोशिका होती है, कोशिका की ऊर्जा मुद्रा है एटीपी। एटीपी किसकी ऊर्जा मुद्रा है? कोशिका की। और एटीपी का निर्माण कौन करता है? आप सभी जानते हैं माइटोकॉन्ड्रिया करता है एटीपी का निर्माण। अति महत्वपूर्ण प्रश्न, सबसे लंबी कोशिका है क्या? लंबी कोशिका है। तो सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है बच्चों? तंत्रिका कोशिका होती है। सीधी सीधी बात है, इसमें लिखा है तंत्रिका, तन, तन माने तन्यता, जिसको हम बच्चों तान सकते हैं, तान सकते हैं, जिसको हम तान सकते हैं वही वस्तु जो है लंबी हो सकती है, ठीक है, जिसको तान सकते हैं वही लंबी हो सकती है। तो इससे अपन इसका उत्तर निकाल सकते हैं, सबसे लंबी कोशिका है तंत्रिका कोशिका। अब परीक्षा में ऐसा ही प्रश्न आएगा, सबसे बड़ी कोशिका है, अंडा देखा आपने, अंडा, तो शुतुरमुर्ग पक्षी बहुत बड़ा होता है तो उसका अंडा तो और, और बड़ा होगा ही, तो सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होगी? शुतुरमुर्ग का अंडा। ऐसा ही प्रश्न आएगा कि सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? छोटी, तो छोटी वस्तुओं को अपन काय से देखते हैं? माइक्रो स्कोप से देखते हैं, तो माइक्रोस्कोप से देख सकते देखते हैं। तो ऐसा पूछा जाएगा छोटी कोशिका कौन है, तो माइकोप्लाज्मा लगा देना उत्तर। चलो अगले प्रश्न हम देखते हैं। प्रश्न है आपके सामने कि सबसे बड़ी कोशिका है, सबसे बड़ी कोशिका है, आप सभी जानते हैं शुतुरमुर्ग पक्षी बहुत बड़ा होता है, तो इसका जो अंडा है तो समझ जाओ सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? शुतुरमुर्ग का अंडा है। अगला आपका जो प्रश्न है, सबसे छोटी कोशिका है, सबसे छोटी कोशिका है, छोटी वस्तुओं को अपन माइक्रोस्कोप से देखते हैं, इससे अपन उत्तर निकाल सकते हैं। सबसे छोटी कोशिका है आपकी माइकोप्लाज्मा की, पूरा नाम है माइकोप्लाज्मा गैलेप्सेटिकम। तो माइकोप्लाज्मा जो है सबसे छोटी कोशिका है, तो सबसे छोटी कोशिका कौन सी है आपकी? माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी कोशिका है। अगला आपका प्रश्न है, डिक्टियोसोम का दूसरा नाम क्या है? डिक्टियोसोम का दूसरा नाम गाल्जी का है, इसको हम गोल्गी बॉडी भी कहते हैं, यातायात प्रबंधक भी कहते हैं गोल्गी बॉडी को।
अगला जो आपका प्रश्न है, प्रश्न में ही उत्तर है, बताओ बताओ स्वस्थ मनुष्य के में, स्वस्थ मनुष्य में प्रति मिनट हृदय कितनी बार धड़कता है? स्पंदन माने होता है धड़कना, तो बताओ, तो बता दो बहत्तर बार। प्रश्न में ही उत्तर है। स्वस्थ मनुष्य का हृदय कितनी बार धड़कता है बताओ? बहत्तर बार। इसका उत्तर सही है आपका बहत्तर बार। एक मिनट में मनुष्य का हृदय जो है बहत्तर बार धड़कता है। इसका पता डॉक्टर लगाते हैं, जब आप बीमार हो जाते हैं तो डॉक्टर के पास जाते हैं तो आपकी वो नब्ज चेक करता है। बाएं हाथ पर आपने देखा होगा डॉक्टर उंगलियों से चेक करता है कि आपका हृदय जो है बहत्तर बार धड़क रहा है या नहीं। बहत्तर बार धड़क रहा है तो आप स्वस्थ हैं।